Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में आपको ये बताने वाली हूँ कि मैंने जो अपना ब्राइडल लहंगा बनाया था उसका blouse मैं किस तरीके से रेडी करने वाली। फ्रेंड्स, ये वीडियो थोड़ी सी लंबी है पर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो में आपको ब्राइडल ब्लाउज़ को कटिंग एंड स्टिचिंग करने का एकदम यूनिक, एकदम लेटेस्ट सा और एकदम सिंपल सा तरीका देखने को मिलेगा। इसलिए मेरी वीडियो को एंड तक प्लीज़ ज़रूर देखें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। हूँ तो इसके लिए जो मेरा लहंगे का जो बचा हुआ फैब्रिक था वही मैंने यूज़ किया है। इसके लिए मैंने ये अपना वेलवेट का फैब्रिक ले लिया है दोनों साइड के लिए, और उसका जो अंदर का अस्तर का कपड़ा जो मैंने लहंगे में लगाया था वो ले लिया। और ये बुकरम मैंने लिया है फ्रेंड्स कैनवास, जो कि मैंने वो थोड़ा सॉफ्ट वाला आता है, हल्का वाला, वो वाला कैनवास लिया। आपको ज़्यादा कड़क वाला नहीं लेना है, इसलिए इन तीन चीज़ों की मुझे इस अपने लिए इसमें blouse में ज़रूरत पड़ी है। यहाँ पर सबसे पहले मैंने अपना एक फैब्रिक लिया। पहले मैं बैक का पार्ट कट करने वाली हूँ फ्रेंड्स। मुझे जो अपने लहंगा blouse की जो फुल लेंथ है वो मुझे चाहिए साढ़े चौदह इंच चाहिए, तो मैं यहाँ पर अपने आ, इसकी लंबाई ले ले रही हूँ साढ़े पंद्रह इंच। साढ़े पंद्रह इंच मैंने इसकी लंबाई ले ली है फ्रेंड्स, क्योंकि मुझे ये तैयार साढ़े चौदह इंच चाहिए, तो साढ़े चौदह के लिए मैंने साढ़े पंद्रह इसलिए लिया है ताकि वो फोल्ड भी होगा, इसलिए अपने आप ही वो कम हो जाएगा। इस तरीके से मैंने पहले यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर दी। शायद आपको ये लाइन ड्रॉ दिख दिख नहीं रही है, पर इस तरीके से आपको आपका आपका फैब्रिक ले लेना है और उसके अंदर जिस तरीके से आप आपका simple blouse की कटिंग करते हो उसी तरीके से बैक का पार्ट आपको सिंपल सेम वही तरीके से कट करना है। जिस तरीके से आप simple blouse को कट करते हो उसी तरीके से सेम कट करना है। बस हमारा जो फ्रंट का पार्ट होगा वो कुछ अलग तरीके से मैं आपको बताने वाली हूँ, उसे आपको बहुत ध्यान से देखना है। यहाँ पर मैंने अपने जो शोल्डर है वो ले लिया है सिक्स इंच। मैं थोड़ा सा चौड़ा नेक बनाने वाली हूँ गला, तो इसीलिए मैंने थोड़ा छः इंच ले लिया है। और यहाँ से मैंने यहाँ पर जो आर्म होल लिया ये भी मैंने छः इंच लिए हुए, डेढ़ इंच की मैं यहाँ पर गोलाई देने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच की बैक साइड में गोलाई दे दी है आर्म होल की। फ्रेंड्स यहाँ पर यहाँ पर मैंने इस पर निशान लगा लिया है। फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बता दिया था मैंने किस तरीके से लिया है। यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, आपका चेस्ट का फोर्थ पार्ट ले लेना है जो कि नौ इंच है मैंने ले लिया, और नीचे कमर का आठ इंच मैंने ले लिया। यहाँ पर मैं यहाँ पर दो दो इंच एक्स्ट्रा कर कर रही हूँ। अगर आप चाहो तो आप भी आपके हिसाब से कर सकते हो। मैं यहाँ पर दो दो इंच एक्स्ट्रा कर रही हूँ। यहाँ पर आपको पहले लाइन ड्रॉ कर लेनी है, उसके बाद इसकी कटिंग कर लेनी है। आपको शायद ये ठीक से नहीं दिख पा रहा होगा, पर आपको सिंपल तरीके से जैसे आप simple blouse को कट करते हो उसी तरीके से इसे कट करना है। यहाँ पर इस तरीके से इसे कट कर लेना है। उसके बाद में मैंने इसको अच्छे तरीके से कट कर लिया। अब हम इसका फ्रंट का पार्ट कट करेंगे। फ्रंट के पार्ट के लिए भी मैंने यहाँ पर इतना ही बड़ा एक फैब्रिक ले लिया है जो कि मेरे लहंगे के कपड़े में से जो बचा हुआ था उसी को मैंने लिया है। यहाँ पर मैं इसको उल्टा करके इसलिए रख रही हूँ ताकि आपको निशान अच्छे तरीके से दिख सके और आप अच्छे तरीके से समझ पाओ। इस तरीके से आपको आपका फैब्रिक को रख लेना, ले लेना है और बस हमारा जो बैक का पार्ट हमने कट किया है उसे ही हमें यहाँ पर रख देना है। वो सेम बस मार्किंग करके और सेम उसी तरीके से उसको भी कट कर लेना है। यहाँ पर सेम उसी तरीके से मार्क कर लेना है, फिर उसे भी इसी तरीके से हमें कट कर लेना है।
फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इस तरीके से यहाँ पर जो मेरा आर्म होल है वहाँ पर इस तरीके से हम blouse में भी यही करते हैं। फ्रंट पार्ट में हल्की सी आर्म होल में एक गोलाई और देनी पड़ती है, वहाँ पर इस तरीके से मैंने गोलाई भी दे दी है। अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे, उसके बाद मैं आपको जो इसकी मेन कटिंग है वो बताऊँगी। इसको पहले आपको सिंपल तरीके से कट कर लेना है। यहाँ पर जितना भी चेस्ट आपको लेना है आप आपका ले सकते हो। मैं यहाँ पर हाफ इंच मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लिया था, इसलिए मैं यहाँ पर हल्का सा कम कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने कट ठीक से नहीं किया था इसलिए मैं ले रही हूँ। आपको सेम वही तरीके से लेना है जिस तरीके से आप आपका simple blouse कट करते हो उसी तरीके से इसको कट कर लेना है। सबसे पहले तो इसको कट कर लूँगी, उसके बाद में आपकी इसको कटिंग आपको और आपको इसको बहुत ही ध्यान से देखना है। अगर आपको ठीक से नहीं समझ में आएगा तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, तो मैं आपको अच्छे तरीके से और ड्राफ्ट इसका ड्राफ्ट कट करके भी बता दूँगी अगर आपको इसमें ठीक से समझ नहीं आएगा तो। तो इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। अगर यहाँ पर भले ही आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा, कठिन लगेगा, पर इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। मैंने भी इसे दो तीन blouse पहले बनाए, मुझसे भी blouse बिगड़ गया था, मुझे भी समझ में नहीं आ रहा था, पर बाद में मैंने एक दो blouse बनाए तो मुझे भी समझ में आ गया और इसलिए मैं आपको ये बता रही हूँ, बहुत ही ईजी तरीके से बता रही हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पर आपको इस तरीके से आपने आपका फैब्रिक जो है वो कट कर लिया है। अब अब यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें अपना पहले नेक ले लेना है, कपड़े को एकदम अच्छे से करके रख देना है। सबसे पहले मुझे मैंने छः इंच का अपना शोल्डर लिया था, वहाँ पर मैं तीन इंच का तीन इंच का इस साइड रहेगा और तीन इंच का उस साइड। तीन इंच का मैंने अपना नेक ले लिया है। तीन इंच के बाद अब हमारा गले की लंबाई लेनी, गले की लंबाई जो है मैं रखूँगी ग्यारह इंच। आप सोच रहे होगे कि इतना बड़ा गला मैं फ्रंट साइड का, आगे के साइड का क्यों बना रही हूँ, तो आप वीडियो को देख ध्यान से देखें तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले मैं एक बॉक्स बना लूँगी ताकि मेरे को ईजी हो जाए अपना ये काम करना। उसके बाद सबसे पहले ये हो गया, फिर उसके बाद हमें हमारी जो यहाँ पर हमारे गले का जो डीप मतलब जो लंबाई है, वो जो मेन लंबाई है वो ये है। यहाँ पर मैंने ले लिया सात इंच। सात इंच से जितना ही बड़ा मुझे मेरा गला रखना है, आप अगर कम चाहो तो कम कर सकते हो, ज़्यादा चाहो तो ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ से इस तरीके से हमें गोलाई दे देनी है और वो गोलाई हमें सात इंच पे ही लेके जानी है। सात इंच पे हम लेके गए और यहाँ से हमारा एक सीधे चली गई। हमारा जो ये नीचे का जो ये दो तीन इंच का जो हैगा ना, ये यहाँ पर हमारा पूरा चिपका हुआ ही आएगा, यहाँ पर लेस लगी हुई आएगी, यहाँ पर आपको कोई दिक्कत की बात नहीं, पर आपको कटिंग इस तरीके से करना है। यहाँ पर मैंने इसको इस तरीके से अच्छी तरीके से निशान लगा लिया। मेरा गला जो है सात इंच का, अगर आप पाँच इंच का रखना चाहते हो पाँच इंच का रख लो, छः इंच का रखना चाहते हो तो छः इंच का। वैसे मैं अपना ये blouse आप उस लहंगे का बना रही हूँ, इसलिए मैं इसका गला थोड़ा सा बड़ा ही रख रही हूँ, इसलिए मैं सात इंच रख रही हूँ। फ्रेंड्स अब हमें यहाँ पर क्या करना है, इंच टेप की मदद से हमारे शोल्डर के नीचे की साइड हमें यहाँ पर इंच टेप रखनी है और यहाँ पर हमें ten point five inch sorry ten point six inch पर एक निशान लगा लेना है।
यहाँ पर हमें टेन पॉइंट सिक्स इंचज़ पे एक निशान लगाना है। यहाँ पर मैंने ये निशान लगा लिया। आपको भी सेम इसी तरीके से निशान लगाना है फ्रेंड्स, अगर आप अच्छे से blouse बनाना चाहते हो तो। उसके बाद हमारा जो नेक का साइड है, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें three point five inch, three point five inch पे निशान लगा लेना है। हमारे ये दोनों निशान मिलने चाहिए फ्रेंड्स। यहाँ पर जो मैंने ये वाला निशान लगाया है ना, ये हमारा मेन निशान है, जो पहले लगाया था वो नहीं, उस पर नहीं करना है हमें। यहाँ पर मैंने ये निशान लगा लिया, हमारा मेन निशान है, इसको हटा देती हूँ मैं। ये मेरा मेन निशान है, यहाँ पर मैंने निशान लगा लिया है। उसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ पर इस निशान से चार इंच नीचे मुझे एक लाइन ड्रॉ करनी है। यहाँ पर मैंने ये five sorry ten point six inch पे मैंने एक निशान बना लिया। उसके बाद में अब यहाँ पर मैं फोर इंच नीचे एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से सिर्फ फोर फोर इंच पे ही करनी है। अगर नीचे कपड़ा बचता है तो बचने देना। यहाँ पर मेरा हाफ इंच ही कपड़ा बचेगा। यहाँ पर फोर इंच पे मैंने एक निशान लगा लिया। उसके बाद में फोर इंच से यहाँ पर एकदम फोर इंच का ही आपको एक निशान लगाना है। यहाँ पर मैंने क्या किया, अब यहाँ से जो निशान लगाया ना उसके नीचे की साइड से एक इंच पे एक और निशान लगाना है मुझे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने एक इंच पे एक और नीचे की साइड लाइन ड्रॉ कर ली इस तरीके से छोटी सी। उसके बाद हमें एक इस तरीके से टक्स बना देना। अगर हम हमें सिंपल सा blouse भी कट करते हैं तो इसी तरीके से हम हमारा टक्स बनाते हैं। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर हमारा टक्स बन, मतलब एक बना लेना है, एक लाइन ड्रॉ कर लेनी। इस तरीके से हमने हमारी लाइन बना लिया दो फोर फोर इंच की ही दोनों लाइन होंगी। यहाँ पर हमें जो ये वाली लाइन है हमारी, जो सेकेंड वाली हमने बनाई थी ये वाली, यहाँ से लेकर वहाँ तक आपको थ्री पॉइंट फाइव इंच पे एक निशान लगाना है। आपका आपको देख लेना इंच टेप अगर आप इसे आड़े में रख रहे हो तो थ्री पॉइंट फाइव कहाँ पर जा रहा है वहाँ तक आपको एक लंबी लाइन और ड्रॉ कर लेनी। इस तरीके से थ्री पॉइंट फाइव इंच पे यहाँ से मैंने लाइन ड्रॉ कर ली। यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव इंच यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने एक लाइन ड्रॉ कर ली है यहाँ पर इस तरीके से ये कर ली। उसके बाद में ये लाइन ड्रॉ कर लेने के बाद में हमारा जो ये ऊपर का जो हमने ये मार्क करा था ना, ये इसको हम उससे मिला देंगे। यहाँ पर इस चीज़ को आपको बहुत ही अच्छे से देखना है और समझना है, तभी आप आपका blouse सिल पाओगे। सिलना तो बहुत ज़्यादा इजी है, बस कटिंग में तो थोड़ी सा आपको डिफ़िकल्ट लगेगा, पर वो भी बहुत ज़्यादा ईजी है। यहाँ पर मैंने निशान, ये पूरा मेरा एक निशान बना लिया, मैंने इसको अच्छे तरीके से कर लिया है। उसके बाद मुझे क्या करना है, सबसे पहले इससे पहले मैं देख लूँगी कि मैंने कितना लगाया था, ये मैं एक बार फिर से देख रही हूँ। यहाँ पर ये हमारा पूरा हो गया, ये मेरा फोर इंच का एक निशान हो गया। उसके बाद मैंने एक इंच का यहाँ पर निशान लगाया था। आप मैं एक बार फिर से आपको बता रही हूँ, एक इंच का मैंने यहाँ पर निशान लगाया था। फिर मैंने ये चार इंच की मेरी एक और लंबी लाइन बन गई थी। मैं फिर से आपको बता रही हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर एक और लंबी लाइन बनाई। फिर उसके बाद मैंने थ्री पॉइंट फाइव इंच थ्री पॉइंट फाइव इंच पर हमारा जहाँ पर ये इस तरीके से निशान जहाँ पर भी हमारा थ्री पॉइंट फाइव आ रहा था वहाँ से लेकर वहाँ तक हमने एक लंबी सी मतलब तिरछे में लाइन ड्रॉ करनी है। आप देख सकते हो, आप समझ जाओगे अगर आप देख रहे हो तो। और उसके बाद हमें हमारे इस निशान से इसको मिला दिया, सिंपल, बस इस निशान से उस निशान को हमने मिला दिया। यहाँ पर ये हमारा जो मेन था वो जो हो चुका है, ये तो हो गया। उसके बाद अब हमें देख लेना है यहाँ पर ये हमारा कितना इंच बचा है। इसे आपको एंड में ध्यान रखना है, ये आपके एंड में काम आएगा। थ्री इंच हमारा जो हम ये पूरा बना लेंगे उसके बाद हमको थ्री इंच का ही बेल्ट इसके अंदर ऐड करना पड़ेगा। तो थ्री इंच हमारा वहाँ था, तो यहाँ पर मैंने लिया दो इंच। हम एक इंच कम लेंगे क्योंकि हमारा जो बेल्ट होता है वो थोड़ा सा गोलाई में इस तरीके से बनता है। आपको पता ही होगा अगर आपको blouse अगर आप कभी बनाया होगा तो। फ्रेंड्स यहाँ पर ये बना लिया मैंने। उसके बाद में मुझे क्या करना है, यहाँ पर पहले मैं एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से इस वो जो उस साइड वाली जो मेरी लाइन है वहाँ से लेकर यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ करनी है। पहले स्केल की मदद से मैं एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लूँगी। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक सीधी लाइन ड्रॉ कर ली है। वह उस वाली लाइन पे से आपको करना है, ध्यान रखना है आपको कि वो जो हमारी वो वाली लाइन है ना उसे मेन लेना है हमें। यहाँ पर मैंने बना लिया। अब उस वाली लाइन पे से हमें हमारा ये जो बेल्ट है ना यहाँ पर एक गोल शेप देना है। यहाँ तक ना हमने एक स्ट्रेट लाइन तो खींच ली, सीधी लाइन, उसके बाद हमें एक गोल शेप देकर वहाँ उसे मिलाना है। इस तरीके से ही आपको बनाना पड़ेगा फ्रेंड्स। अगर आप आपका जो simple blouse कट करते हो उसके अंदर भी आपको गोलाई देनी पड़ती है आपके बेल्ट में, उस तरीके से हम यहाँ पर हमारा बेल्ट कट कर रहे हैं। हम अगर प्रिंसेस कट बनाते हैं तो इस तरीके से हम शोल्डर से लेकर टक्स तक इस तरीके से बनाते हैं। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर उल्टा करना है, हमको यहाँ पर उल्टा एक निशान बनाना है। इसे आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखना पड़ेगा फ्रेंड्स, क्योंकि हमारा मेन जो है वो यही है। यहाँ पर मुझे इस तरीके से अंदर की साइड घुमाव के साइड, जिस तरफ हमारा नेक है ना उस तरफ हमको इस तरीके से घुमाकर हमारे आर्म होल तक यहाँ पर लाना है। एक लाइन हल्की सी घुमाव वाली लानी है। इस तरीके से आपको निशान बना लेना है। हल्की सी गोल घूमी हुई होनी चाहिए उस इस साइड पे। इस तरीके से आपको ये बना लेना है। ये हमारा पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक बन चुका है, ये हमारा बन गया। और वहाँ पर नीचे वाली जो लाइन है ना वो हमने स्ट्रेट बनाई थी, उसको भी हमको हल्की सी गोल कर लेनी है। ये गोल हो गई, इसको भी यहाँ पर भी इसको हम हल्की सी गोलाई दे देंगे। हमें हल्की सी गोलाई उसके अंदर देनी है क्योंकि हम उसको एकदम सीधा नहीं बना सकते, सीधा बनाएंगे तो थोड़ा सा अजीब हो जाएगा। ये हल्का सा एकदम गोल शेप देते हुए यहाँ पर हमारा ये जो गोल शेप था हमने दे दिया। उसके बाद हमने ये जो बना रहे ना ये बेल्ट, बेल्ट का जो निशान हमने बनाया था उसको ऐसे गोल शेप आपको देना है। ये गोल शेप देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है सभी जगहों पर। यहाँ ऊपर की साइड भी हमने एक गोल शेप दिया, नीचे की साइड भी हमको इस तरीके से एक गोल शेप देना है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे, तो कटिंग आपको एकदम ध्यान से देखनी है फ्रेंड्स, कटिंग में आपसे कहीं गलती ना हो जाए, इसलिए सबसे पहले हमको क्या करना है, जो हमने ये निशान बनाया था इसको कट कर लेना है। सबसे पहले हमको ये करना है, इसको एक को पूरे को कट कर देंगे, यहाँ से इसको कट कर देंगे। ये मैंने इसको कट कर लिया। उसके बाद क्या करना है, मुझे ये जो मैंने बेल्ट का निशान बनाया था इसे भी मुझे कट कर लेना है। यहाँ से मैंने इसे भी कट कर लिया, इस तरीके से ये भी हमारा कट हो गया। उसके बाद अब हमको क्या करना है, इसे अब हम थोड़ा अलग अलग कर देंगे। उसके बाद अब हमें क्या करना है, ये जो हमने निशान बनाया था ना, इसको हमें कट कर लेना है। ध्यान से आपको देखना है, यहाँ से यहाँ से कट करना है। ये जो ये हमारा ये है, ये अब हमारे कोई काम का नहीं है, इसको हमें हटा देना है। आ, और ये ये हमारा हो गया है। यहाँ पर जो हल्का सा एक कोना निकला हुआ दिख रहा है, हमें इसको भी गोल कर देना है इस तरीके से। ये हमारा ये भी गोल हो गया, कोना हमको कट कर देना है। उसके बाद में इस ये भी हमारे कोई काम का नहीं है, बस हमारी मेन चीज़ यही है। उसके बाद जो हमारा नेक है उसे भी हमको अब कट कर लेना है। नेक को यहाँ पर मैं इस तरीके से यहाँ पर कट कर लूँगी। नेक को भी मैंने कट कर लिया। उसके बाद में यहाँ पर भी हमें कट लगा कट कर लेंगे उसको भी, क्योंकि हम ये दोनों चीज़ों को अलग अलग ही हमें रेडी करना है। आप मेरी वीडियो को एंड तक प्लीज़ ज़रूर देखें तो आपको मेरी वीडियो बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगी कि मैंने blouse को किस तरीके से बनाया और कितना ईजी बनाया है और कितना अच्छा लग रहा है। आप इसकी कटिंग अगर इस तरीके से अगर कटिंग कर ली ना आपने, तो blouse आप बिना देखे भी बना सकते हो, इतना ईजी है blouse को बनाना। यहाँ पर इसकी मैंने ये हमारा नेक होगा, यहाँ से यहाँ तक हमारी लेस लगेगी और यहाँ से जो नीचे की साइड है, यहाँ जहाँ पर हमने एक्स्ट्रा नेक कट किया था वहाँ पर लेस लगेगी। इस तरीके से हमारा ये टक्स बन जाएगा, जिस तरीके से हम बनाते हैं ना वहाँ पर ये कुछ नया है, कुछ नया यूनिक स्टाइल है फ्रेंड्स। ये इस तरीके के blouse अभी काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा ट्रेंड में चल रहे हैं, सब्यसाची स्टाइल blouse. इस तरीके के blouse मैंने काफ़ी सारे वीडियोज़ में भी देखे हैं, काफ़ी सारे देखे हैं इस तरीके के blouse पहने हुए। आजकल ब्राइडल ब्लाउजेस इस तरीके के ही चल रहे हैं, इसलिए मैंने ये इसी टाइप का blouse कुछ नया टाइप का अपने लिए बनाया है। फ्रेंड्स यहाँ पर हमें क्या करना है, जो मैंने बुकरम लिया था ना, यहाँ पर मैं अपने blouse में कफ़ नहीं लगाने वाली हूँ। कफ़ लगाने से वो कुछ ज़्यादा ही अजीब सा लगता है, इसलिए मैं यहाँ पर बुकरम की मदद लेने वाली हूँ, जिससे मुझे कफ़ लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, मेरा अच्छा वो हो जाएगा। मैंने जो ये कट किया ना, उसके मैंने सेम उसी तरीके के बेल अस्तर के भी फैब्रिक कट कर लिया और अपना कैनवास भी कट कर लिया। कैनवास को और इसको दोनों को मैंने संग में कट कर लिया है। यहाँ पर तीनों चीज़ों को मैंने एक जैसी कट कर ली। सबसे पहले मैंने अपना मेन फैब्रिक कट किया, फिर अस्तर कट किया, फिर उसके बाद में मैंने मेरा कैनवास इस तरीके से कट किया। पहले हमें कैनवास को अपने इसके ऊपर मेन फैब्रिक जो वेलवेट है उसके ऊपर हमको इसको चिपका लेना है। कुछ नहीं करना है, आपको प्रेस गर्म करनी है और इस तरीके से रखना है और हल्का हल्का गर्म गर्म प्रेस इसके ऊपर ऐसे लगा देनी है, तो वो अपने आप ही कपड़े के अंदर चिपक जाएगा। बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछते हैं कि किस तरीके से चिपकाते हैं, तो बस इतना सा काम है कि इसके अंदर एक दूसरे को एक के ऊपर रख कर और उसको चिपका देना है। आपको ये ध्यान रखना है कि चिपकाने वाली साइड कौन सी है कैनवास की। बस यहाँ पर मैंने इसको चिपका लिया है। अब हम इसका अस्तर जोड़ेंगे। अस्तर जोड़ने के लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पर मुझे अपने आ, जो मैंने कैनवास जोड़ा है अपने वेलवेट में, यहाँ पर इसको सिंपल सी यहाँ सिलाई लगा लेनी है और एक सिलाई हमें सिंपल सी यहाँ लगा लेनी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें सिलाई सिर्फ लगा लेनी है, मैं फिर बताऊँगी। और यहाँ पर हमारे जो ये फैब्रिक है इनके अंदर हमको सिर्फ सिंपल इस तरीके से कपड़ा ऊपर रखना है और चारों ओर सिलाई लगा लेनी है, ताकि हमारा कपड़ा इधर उधर ना हो हम जब इसे जोड़े इसलिए।
तो यहाँ पर जो मैंने इस तरीके से ऊपर ये इनको तो जोड़ लिया है मैंने, उसके बाद जो मेरा ये है यहाँ पर मैंने इसको जोड़ लिया था, उसके बाद मैंने यहाँ पर सिलाई लगाई थी और यहाँ पर मैंने हल्के हल्के से कट्स लगा दी। ये इस तरीके से कट्स लगाए हैं, आपको लगाना ज़रूरी है। गोलाई जहाँ पर भी आती है वहाँ पर आपको कट लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कट भी मैंने लगा ली है। उसके बाद में मैंने यहाँ पर ऊपर से भी सिलाई लगा लिया है, सिलाई लगा ली है। इसके अंदर भी अच्छे तरीके से हम यूँ पलट दो ही साइड पे सिलाई पूरे चारों तरफ लगा लेंगे। ये मेरा पूरा कंप्लीट हो गया, मैंने अपना अस्तर को सब तरफ से सिलाई विलाई लगा लिया है और हो गया। उसके बाद इस तरीके से आप देख सकते हैं हमारा ये कितना सुंदर लग रहा है, नेक कितना अच्छा बना है कैनवास की मदद से, कैनवास की वजह से इतना अच्छा नेक बन पाया है फ्रेंड्स। अगर आप चाहो तो आप आपके blouse में बिना के कैनवास नहीं लगाकर सिर्फ अस्तर और मेन फैब्रिक को जोड़कर और कफ लगा सकते हो, पर मैं ये इस तरीके से बनाना चाहती थी। यहाँ पर हमें क्या करना है, ये जो हमारा ये वाला फैब्रिक है ना, उसको उसके ऊपर रख लेना है और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें इसको सिलाई लगा लेनी है। सिंपल है, बहुत ज़्यादा ईजी है फ्रेंड्स। यहाँ पर ये हो गया, मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली। सिलाई लगा लेने के बाद यहाँ पर यहाँ पर हमने छोटे-छोटे से कट्स लगा लेने। छोटे-छोटे से कट्स मैं यहाँ पर इसलिए लगा रही हूँ ताकि हमारा वो जो अच्छे तरीके से बाहर की साइड निकल पाए, अंदर ना घुसे। यहाँ पर भी मैं छोटे-छोटे से कट्स लगा लूँगी। बहुत ज़्यादा इजी है इसे करना फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा इजी है। ये हो गया हमारा जो नेक है वो ऑलमोस्ट आधा आधा तो रेडी हो ही चुका है। अब हमें इसका बेल्ट लेस वेस सब कर लेना है। अब ये यहाँ पर जो हमारा ये दिख रहा है ना आपको हल्का सा निकला हुआ, इसको हमको कट कर लेना है, कट लगा लेना है इस तरीके से। यहाँ पर कट लगाना है, सॉरी काट लेना है जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है। यहाँ पर हमने इसको काट लिया हैगा। उसके बाद हमको क्या करना है कि अच्छे तरीके से आप देख सकते हो कितना प्यारा सा अच्छा सा blouse हमारा रेडी हो गया। इतना ही काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स। अब हम इसके अंदर बेल्ट को अटैच करेंगे। यहाँ पर यहाँ पर इन लाइनों को ध्यान रखना है, जब हमें जोड़ेंगे ना तो जोड़ने के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा फ्रेंड्स आप देख सकते हो हमें इस blouse में कफ वफ लगाने की कुछ भी ज़रूरत है ही नहीं। कितना ज़्यादा सुंदर सा blouse बना है फ्रेंड्स। इसका फाइनल लुक जब मैं आपको दिखाऊंगी, जब मैं अपना लहंगा खुद पहनूंगी अपनी खुद की वेडिंग में, जब मैं वो आपको वीडियो सॉरी वीडियो या फ़ोटो कुछ भी आपके साथ शेयर करूंगी, जब आपको पता चलेगा कि मैंने अपना blouse और लहंगा कितना सुंदर ज़्यादा कितना अच्छा बनाया। अब यहाँ पर मेरे पास सिंपल सी एक लेस है, मैं इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं करने वाली हूँ ज़्यादा वो, क्योंकि मैं इसको अब पूरा भरने वाली हूँ blouse को, तो वो मैं बाद में करूँगी, पर पहले मैं आपको ये बता रही हूँ। सिंपल सी लेस है मेरे पास गोल्डन, उसको मैंने अपने नेक पर सिंपल से नीचे तक लगा लिया। बहुत ज़्यादा ईजी है, इसको तो आप लगा सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर मैंने एक ये फैब्रिक लिया हुआ है, इसको इस तरीके से हमें डबल फोल्ड करना है और इसे यहाँ पर हमें रख देना है। इसे रख कर उसके बाद हमें इसको इस तरीके से इसके ऊपर हमारे blouse को रखना है और इस साइड से रखना है। और सिंपल सा काम है, बस इस तरीके से इसको अच्छे से सेट कर लेना है। पहले एकदम बराबरी से सेट करना है, उसके बाद में यहाँ से लेकर यहाँ तक और यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई लगा लेनी। सिंपल है, बस सिलाई लगा लेनी।
मैंने यहाँ पर ये सिलाई लगा लेनी है। आज सिलाई लगा ली है यहाँ पर बहुत ज़्यादा सिंपल। अब हम इसका बेल्ट रेडी कर लेंगे। बेल्ट को रेडी करने के लिए मैंने यहाँ पर अपना बेलवेट का कपड़ा ही लिया। पहले हम इसको नाप लेंगे कि हमारी जो कमर का जो नीचे का हिस्सा आ रहा है कितना इंच का आ रहा है। ये हमारा आ रहा है साढ़े पंद्रह इंच। साढ़े पंद्रह इंच आ रहा है तो हम हमारा बेल्ट जो कट करेंगे वो थोड़ा सा ज़्यादा ही करेंगे, क्योंकि अगर वो एक्स्ट्रा बचेगा भी तो हम उसको कट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने अपने बेल्ट के लिए कपड़ा ले लिया है। यहाँ पर बेल्ट के लिए मैंने अपना कपड़ा ले लिया है। बेल्ट की जो हमने वहाँ पर आपको मैंने बताया था ना, आपको तीन इंच का आपका बेल्ट निकालना है, जो नीचे का कपड़ा बच रहा था, तो तीन इंच आपको यहाँ पर बेल्ट के लिए लेना है। तो मैं यहाँ पर साढ़े तीन ले रही हूँ, ताकि अगर नीचे एक्स्ट्रा बचेगा भी तो हम उसको कट कर लेंगे। यहाँ पर साढ़े तीन तीन इंच और इस साइड मैंने ढाई इंच ले लिया। तो मतलब सॉरी, पहले तो मैंने बराबर ही ले लिया, उसके बाद मैं यहाँ से ढाई इंच ले ले रही हूँ और यहाँ से एक गोल शेप दे देंगे। हम हमारा बेल्ट जो कट करते हैं उसके लिए हमें गोल शेप देना ही होता है, ये आप आपको पता ही होगा। गोल शेप दे देती हूँ। यहाँ पर मैंने इसको गोल शेप दे दिया और जिस तरीके से मैंने अपना बेल्ट कट किया है ना, उसी तरीके से आपको सेम अस्तर भी कट कर लेना है। इसका अस्तर भी मैं कट कर लूँगी फ्रेंड्स। इस तरीके से मैंने इसका अस्तर भी कट कर लिया है। अस्तर कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताना भूल गई कि यहाँ पर भी इसके अंदर भी मैंने कैनवास लगाया था, जो मैं लगाना ही भूल गई, तो उसको मैंने बाद में इसके अंदर अटैच किया है प्रेस की मदद से और बाद में सिलाई भी लगा दी। तो यहाँ पर पहले आप इसके ध्यान से देख लें, इसके अंदर भी आप वेलवेट के अंदर जिस तरीके से ऊपर किया था उस तरीके से अटैच करें। पहले तो आपकी इसका जो नी बीच का जो पॉइंट है ना, यहाँ पर ये इसके ऊपर एक निशान लगा लेना या फिर कट लगा लेना। यहाँ पर मैंने निशान लगा लिया। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें ना बीच में से सिलाई लगानी शुरू करनी है, राइट साइड से नहीं करनी है, ये तो गलत हो जाएगा। यहाँ से जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ से लेकर यहाँ तक एक सिलाई लगा लेनी है, फिर यहाँ से इसे पकड़ कर यहाँ तक एक सिलाई लगा लेनी है। तो बहुत ज़्यादा ईजी होगा आपके लिए सिलाई लगाना। ये मैंने लगा लिया है। इस तरीके से हमें सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पर अगर आप चाहो तो लेस लगा सकते हो, पर मैं यहाँ पर लेस नहीं लगा रही हूँ क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा अजीब सा हो जाएगा, क्योंकि मैं इसे कुंदन से और बूटों से भरने वाली हूँ blouse को, इसलिए मैं उसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं कर रही हूँ, अभी लेस वेस नहीं लगा रही हूँ। अब हमारा बैक का पार्ट है, हमारे बैक के पार्ट को हम इस तरीके से रेडी करेंगे। सबसे पहले हमने उसका अस्तर भी कट कर लिया, मैंने आपको शुरू में इसको कट करना बताया था। सबसे पहले यहाँ पर हमने इसको कट कर लिया, तो हमने इसके चारों तरफ पहले तो सिलाई लगा ली है, सिलाई लगा लिया है। इस तरीके से मैंने इसको शुरू में आपको कट करना बताया था कैसे कट किया। अब हमारे कैनवास को हमने ले लिया है। कैनवास के ऊपर मेरे को सबसे पहले अपना नेक ड्रॉ करना है। यहाँ पर सबसे पहले इसका हम ले लेंगे कि मैंने अपना नेक कितना तीन इंच का रखा था। तीन इंच पे हम निशान एक लंबी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद हमारी जो नेक की जो लंबाई है, लंबाई हमको ले लेनी है, वो मैं लूँगी साढ़े ग्यारह इंच लेने हुए, ग्यारह साढ़े ग्यारह इंच के आसपास में रखना रखने वाली हूँ। और उसकी चौड़ाई भी मैं अच्छी खासी रखूँगी ताकि मुझे अपना नेक जो है वो बड़ा बनाना है, अच्छा गोल सुंदर सा, इसलिए मैं चार इंच नीचे से ले लिया है मैंने। तो इस तरीके से हम इसको गोल शेप दे देंगे। आपको इसको बहुत ही ध्यान से और बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर गोल शेप दे देना है। इस तरीके से कैनवास से बहुत ही ज़्यादा इजी होता है नेक को रेडी करना और बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ बहुत ही ज़्यादा सुंदर नेक हमारा बनकर रेडी होता है अगर हम कैनवास की मदद से बनाते हैं तो। इस तरीके से उसको अच्छी तरीके से ड्रॉ करना है। यहाँ पर मैंने इसको ड्रॉ कर दिया है। उसके बाद में हम इसके ऊपर एक लाइन और ड्रॉ कर लेंगे ताकि हमारा आपको ये देख लेना है कि आपको कितना बड़ा चाहिए, आपका कैनवास की जो पट्टी है वो कितनी चौड़ी चाहिए। तो मैं एक इंच के हिसाब से कट करूँगी, तो एक इंच के हिसाब से मैं यहाँ पर मैंने इससे भी इसे भी इसके पीछे की साइड पे ड्रॉ कर ले रही हूँ। इसको यहाँ पर पेन की मदद से या फिर चौक की मदद से कैसे भी कर सकते हो। मैंने पेन की मदद से किया। अब हम इसको कट कर लेंगे। इसकी कटिंग अच्छी तरीके से हम कर लेंगे। इस तरीके से मैंने इसकी कटिंग कर ली है। बहुत ही सुंदर सा मेरा बैक नेक जो है वो बनकर रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर अब हम इसको अंदर की साइड से भी कट कर लेंगे। इसको मैंने यहाँ से अंदर की साइड से भी कट कर लिया है। पूरा मेरा बनकर कट कर रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने इसको यहाँ से कट कर लिया। कट कर लेने के बाद हमारे कैनवास को हम किस तरीके से लगाएंगे मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले हमको एक फैब्रिक ले लेना है, सिंपल सा जो अस्तर का हमने लिया था, या कोई भी ले सकते हो। अब तो ये तो अंदर चला जाएगा, अंदर के लिए मैंने इसको ले लिया। अब इसको प्रेस की मदद से पहले मैं चिपका लूँगी। चिपका लेने के बाद में हमारा जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उससे मैं कट कर लूँगी। सबसे पहले आपको ये करना है कि आपका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है ना वो आपको कट कर लेना है। फिर इसको प्रेस की मदद से चिपका लेना है कैनवास को, उसके अंदर चाहिए हो गया। उसके बाद में हमारा जो एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने जो हाफ हाफ इंच छोड़ा था ना, उसको हमको इस तरीके से लेकर पूरे में सिलाई लगा लेनी। इसको आपको सिलाई लगानी पड़ेगी। ये मैंने सिलाई इस तरीके से लगा लिया। अब हम इसको फोल्ड कर लेंगे, इस तरीके से फोल्ड करेंगे और उसके बाद इसका जो सेंटर पॉइंट है ना ऊपर की साइड से, उसके ऊपर हमें कट लगा लेंगे ताकि हमें इजी होगा लगाना बहुत ज़्यादा। तो इस तरीके से फिर मैंने अपना जो ये आ, सिलाई लगा ली थी पूरे बैक साइड में चारों तरफ, उसको ले लिया है और उसको भी मैं इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी। फोल्ड करूँगी और उसका जो सेंटर पॉइंट है बीच का उसको ले लूँगी। इस तरीके से अगर आप करते हो तो आपका नेक जो है वो बिल्कुल एकदम सही बनेगा, इधर उधर जो आइट साइड से कुछ ऐसा अजीब नहीं बनेगा, सही साइड बन जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा कट लगाऊंगी ताकि मैंने पीछे छोटा कट लगाया। यहाँ पर इस तरीके से हम इसको इस तरीके से रख देंगे एकदम बराबर। ये हमारा नेक एकदम बराबर बनकर रेडी होगा फ्रेंड्स। यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या करना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक सीधी लाइन सिलाई लगा लेनी। पहले यहाँ से लेकर एक सीधी सिलाई लगाएंगे, पहले सीधी सिलाई लगाएंगे, उसके बाद में हम राइट साइड की लगाएंगे। सीधी सिलाई लगा लेना है। ये मैंने सीधी सिलाई लगा लिया है। अब उसके बाद हमें उसको मशीन की मदद से सीधी सिलाई तो हमने लगा ली है, लगा लिया है। उसके बाद में हमको क्या करना है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरे में एक सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड्स। यहाँ पर यहाँ पर भी मैं इसको सिलाई लगा लिया है मैंने पूरे में। सिलाई लगाने के बाद हमको हाफ हाफ इंच का कपड़ा छोड़ना है। हाफ इंच इसीलिए छोड़ना है क्योंकि हमें कट्स लगाने पड़ेंगे और ज़्यादा हमें हमारी सिलाई के पास से नहीं लेना है, क्योंकि हमारी अगर सिलाई कट गई तो हमारा नेक भी ख़राब हो सकता है, इसलिए हमको हाफ हाफ इंच कपड़ा छोड़ना है। इस तरीके से हाफ इंच कपड़ा छोड़कर इसे कट कर लेंगे। ये हो गया हमारा नेक। उसके बाद हमें जो हमने पूरे में गोलाई दी हुई है ना, तो गोलाई के अंदर हमें कट लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो इसीलिए हम पूरे जो गोलाई दी हुई है इसके अंदर पूरे में हम कट्स लगा लेंगे।
पूरे में कट्स लगा लेने के बाद हम इसको दूसरे साइड अंदर के साइड में फ़ोल्ड कर देंगे। यहाँ पर इस तरीके से अंदर के साइड में पूरे को फ़ोल्ड कर दूँगी मैं। यहाँ पर ये हो गया अंदर। फ्रेंड्स आप देख सकते हो कितना प्यारा सा नेक बन के रेडी हो गया। अब इसके अंदर भी मैं जो सिंपल लेस जो मैंने आगे लगाई थी उसे मैं पीछे की साइड में भी लेस को लगा लूँगी। यहाँ पर मैं लेस को डबल करके लगाने वाली हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने ये अपनी लेस लगा ली है, इसको मैंने डबल करके लगाया हुआ है। इसको वैसे भी मैं कुंदन से पूरा भरने वाली हूँ, इसलिए मैंने ज़्यादा कुछ किया नहीं है, लेस वेस से इस तरीके से रख लिया। अब इसको हम इसको उल्टा रख लेंगे। उल्टा रखने के बाद इनके दोनों को शोल्डर को एकदम बराबर से जोड़कर दोनों साइड जो हमारे मेन साइड है उनको अंदर करना है, जो बाहर अंदर का साइड है उनको बाहर करके शोल्डर्स को जोड़ लेना है। इस तरीके से हमने हमारे शोल्डर्स को जोड़ लिया है। उसके बाद हमारी स्लीव रेडी कर लेंगे। स्लीव को मैं जो मेरे लहंगा मैंने बनाया था उसमें जो मैंने लेस का यूज़ किया था उस लेस को मैं अपने blouse में भी लगाने वाली हूँ। blouse जो थोड़ी बहुत बची थी, ये दो तीन लेसें हैं जो मैं अपने blouse के जो आस्तीन है उसके अंदर लगाने वाली हूँ स्लीव के अंदर। यहाँ पर सबसे पहले हम उसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर मैंने कितना ले लिया, नौ इंच ले रही हूँ, क्योंकि हमारा एक्स्ट्रा बचेगा तो हम उसको हटा देंगे, पर कम नहीं होना चाहिए इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा ले रही हूँ। अपने जो स्लीव की लंबाई जो है मुझे सात इंच की स्लीव बनानी है, इसलिए मैं आठ इंच ले रही हूँ, ताकि एक इंच तो हमारा फोल्डिंग में या फिर इधर उधर चला ही जाएगा, कटिंग में आ, सिलाई में चला जाएगा। तो यहाँ पर एक निशान मैंने तीन इंच नीचे एक और निशान बना लिया। उसके बाद हम यहाँ पर नीचे निशान मैंने एक और लाइन इसलिए खींची ताकि हमारी गोलाई से एकदम अच्छे से ये हमारा गोलाई हम दे पाएँ। इस तरीके से आप अगर आपकी स्लीव कट करोगे तो बहुत ज़्यादा ईजी लगेगा आपको। यहाँ पर मैं जो इसका बॉटम है वो सिक्स इंच रखूँगी, पर यहाँ पर मैं यहाँ पर एक से डेढ़ इंच यहाँ पर मैं एक्स्ट्रा बढ़ा रही हूँ ताकि वो सिलाई में भी चला जाएगा, इसलिए एक से डेढ़ इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया और यहाँ से इसे जोड़ लिया। अब इसकी कटिंग कर लेंगे, इसको पूरा कट कर लेंगे। फिर उसके बाद हम इसको इसके अंदर लेसेस को जोड़ेंगे। फिर लेस जोड़ने के बाद हम इसको blouse में लगा लेंगे। यहाँ पर ये मेरा हो गया है। यहाँ पर हम दो फैब्रिक को पकड़ेंगे पहले यहाँ पर इस तरीके से, और यहाँ पर कट लगा लेंगे। कट लगा लेंगे, सॉरी थोड़ा सा हाफ इंच का कट करेंगे। ये ज़रूरी होता है फ्रेंड्स कट करना, क्योंकि हमारा आगे का साइड में झोल ना है बगल में, इसीलिए करना ज़रूरी होता है। इसलिए करें क्योंकि हमारा blouse तो बहुत ज़्यादा मेन है लहंगे का, इसलिए इसके अंदर कुछ भी गलती नहीं होने दे। यहाँ पर सबसे पहले मैं नीचे के साइड में ये वाली लेस लगाने वाली हूँ, फिर बीच में मैं ये वाली लेस लगाने वाली हूँ, उस सबसे ऊपर के साइड पे मैं ये वाली लेस लगाऊंगी जो मैंने अपने लहंगे में लगाई थी। अगर आपने मेरे लहंगे की वीडियो देखी होगी तो फिर आपको पता ही होगा कि मेरे लहंगे की लेसेस को मैं यूज़ कर रही हूँ इसके अंदर। इस तरीके से लेस को मैं इसके अंदर पहले अटैच कर लूँगी, अस्तर लगाकर अटैच करूँगी फ्रेंड्स। अस्तर कट कर लेना है, फिर उसके बाद आपको इसको अटैच कर लेना है। ये मेरा जो दोनों स्लीव्स हैं वो बनकर रेडी हो चुकी हैं। उसके बाद अब हम स्लीव को हमारे blouse के अंदर जोड़ लेंगे। blouse के अंदर जोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा इजी है। आपने मेरी हर एक वीडियो में देखा होगा किस तरीके से मैं स्लीव को अटैच करती हूँ blouse या सूट से। सेंटर पॉइंट ले लेना है हमें स्लीव का, फिर उसके बाद शोल्डर का जो सेंटर पॉइंट है वहाँ से उसे नाप लेना है, फिर उसके बाद स्लीव को अटैच कर लेना है। ये मेरी स्लीव अटैच हो चुकी है। उसके बाद हम इसको आइट साइड से जोड़ने वाले हैं। आइट साइड से किस तरीके से जोड़ेंगे, सबसे पहले हम इसको इस तरीके से रखेंगे और यहाँ तक नीचे तक सिलाई लगा लेंगे। एक ये सिलाई हम यहाँ पर लगा लेंगे। उसके बाद में हम इसको दोनों साइड से मैंने सिलाई लगा लिया। अब इसको उल्टा करके हम सिलाई लगाएंगे। उल्टा करके भी मैंने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। सिलाई हमने उल्टा करके भी लगा ली। उसके बाद हमारा जो मेन पॉइंट है हमारा हुक बनाने का, हुक हाई बनाने की पट्टी हमें बनाना है। हमें हर blouse इस तरीके से बनाती हूँ क्योंकि मुझे ये तरीका बहुत ज़्यादा ईजी लगता है फ्रेंड्स, क्योंकि वो पहले से कटिंग वटिंग कर लो तो बहुत ज़्यादा मुझे अजीब सा लगता है, इसलिए मैं पूरा बनाती हूँ। उसके बाद में से बीच में से कट करके सिर्फ पट्टियाँ जोड़ती हूँ। बहुत ज़्यादा ईजी होता है। अगर आप भी इस तरीके से करोगे तो बहुत ज़्यादा आपके लिए भी ईजी होगा। यहाँ पर मैं हुक हाई की पट्टी बनने मैंने बना लिया है। इस तरीके से हमारी रेडी हो गई। अब सबसे नीचे हमारी जो कमर पट्टी होती है वो मैंने इस तरीके से फैब्रिक कट किया है इस तरह का और उसको इस तरीके से लगाकर फोल्ड कर दूँगी। इस तरीके से हमारा जो पूरा blouse है वो बनकर रेडी हो चुका है। कितना ज़्यादा सुंदर सा अच्छा सा blouse बनकर रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। इस तरीके का blouse अगर आप आपके लहंगे के लिए या फिर साड़ी के लिए किसी भी चीज़ के लिए बनाते हो तो बहुत ज़्यादा सुंदर सा यूनिक सा लगेगा, नया कुछ नई डिज़ाइन का लगेगा। आप इस तरीके का blouse एक बार बना के प्लीज़ ज़रूर देखें। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। और फ्रेंड्स मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएंगे मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी या नहीं लगी। Thank you friends, मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।